अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, सैफ फ्रॉम TechnoGenisys. और एप्पल की तरफ से आईफोन 13 सीरीज़ हमें फाइनली देखने को मिल चुकी है। एप्पल ने सितंबर के इवेंट में आईफोन 13 और कुछ अपनी और भी प्रोडक्ट को रिलीज़ किया है। अब कुछ क्वेश्चंस लोगों का ये होता है कि जो आईफोन 11 प्रो यूज़ कर रहे होते हैं या फिर आईफोन 12 सीरीज़ या फिर कोई पुराने मॉडल से न्यू मॉडल पे अपग्रेड करना चाहते हैं, वो ये सोच रहे होते हैं कि क्या हमें जो ऐसे न्यू फीचर्स एप्पल ने आईफोन 13 सीरीज़ में रिलीज़ किए हैं वो वर्थ करते हैं कि नहीं पुराने मॉडल से न्यू मॉडल पे अपग्रेड करने के लिए। तो आज की वीडियो में मैं तकरीबन आपको ये क्वेश्चन क्लियर करूंगा कि आपको जो न्यू फीचर्स एप्पल ने प्रोवाइड किए हैं उनकी ज़रूरत है कि नहीं है, या फिर कितना आपको बेनिफिट मिलेगा अगर आप पुराने आईफोन से न्यू आईफोन पे अपग्रेड करें। सबसे पहले तो आईफोन 13 सीरीज़ की अगर 13 प्रो की बात करूँ, अगर मैं डिज़ाइन की बात करूँ ओवरऑल बैक से और साइड से, तो आपको तकरीबन अगर आप न्यू कलर ना लें सीरिया ब्लू जो हमें एप्पल की तरफ से देखने को मिला है, तो आप 12 प्रो और 13 प्रो में डिफरेंस नहीं बता सकते, क्योंकि हमें जो बैक और साइड्स देखने को मिली हैं वो भी एग्जैक्टली सेम है आईफोन 12 प्रो जैसी। तो आपको बैक और साइड्स बिल्कुल पुराने मॉडल जैसी ही देखने को मिलेंगी, तो उसमें आपको डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर मैं बात करूँ डिस्प्ले की फ्रंट साइड की, तो फ्रंट साइड पे आप डिफरेंस बता सकते हैं कि ये न्यू मॉडल है, ये पुराना मॉडल है, अगर डिस्प्ले ऑन हो तो। क्योंकि सबसे पहले तो जो हमें फ्रंट पे नोच देखने को मिली है आईफोन 13 प्रो पे, वो हमें 20% स्मॉलर नोच देखने को मिली है अकॉर्डिंग टू एप्पल, क्योंकि एप्पल ने जो फ्रंट पे हमें एयर पीस देखने को मिलता है इसको एप्पल ने थोड़ा सा ऊपर की तरफ मूव कर दिया है, जिससे फेस आईडी और फ्रंट कैमरा के सेंसर पास पास आ गए हैं, तो नोच हमें 20% स्मॉलर देखने को मिली है। लेकिन अभी भी नोच है, तो अगर आप सिर्फ इस वजह से अपग्रेड करें कि आपको नोच छोटी देखने को मिलेगी तो आपको उसका कोई इतना ज़्यादा फ़ायदा देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि अगर आप अभी कोई वीडियो वगैरह या कोई गेम वगैरह खेल रहे हों तो नोच आपके उस कंटेंट के दरमियान आपको ज़रूर देखने को मिलेगी, तो उसका कोई आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देखने को नहीं मिलेगा। अब जो हमें मेन डिफरेंस देखने को मिलेगा वो हमें डिस्प्ले की क्वालिटी में देखने को मिलेगा। लेकिन एप्पल ने आईफोन 13 सीरीज़ में हमें प्रो मोशन डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया है, जिसका मतलब ये है कि एल टी पी ओ डिस्प्ले है, जिससे आपको वेरिएबल रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। 10 हर्ट्ज़ से लेके 120 हर्ट्ज़ तक आपको प्रो मोशन डिस्प्ले देखने को मिल गया है, जो आपको काफ़ी ज़्यादा आपको स्मूथ, आपको जो एक्सपीरियंस ओवरऑल देखने को मिलेगा वो काफ़ी स्मूथ देखने को मिलेगा। तो आपको 60 हर्ट्ज़ से 120 हर्ट्ज़ तक आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा अगर आप आईफोन 12 प्रो से भी अपग्रेड कर रहे हैं। तो अगर आप ऐसे पर्सन हैं जो कि आईफोन को फुल स्मूथ एक्सपीरियंस आप हासिल करना चाहते हैं कि आपके पास जो स्क्रॉलिंग वगैरह अगर आप कर रहे हों, अगर आप कोई ऐप ओपन कर रहे हों, क्लोज़ कर रहे हों, या फिर आप कोई गेम ऐसी प्ले करना चाहते हों जो कि हाई एफ पी एस पे चले, तो फिर आप अगर अपग्रेड करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा, क्योंकि आईफोन पे पहले ही हमें काफ़ी अच्छे एनिमेशंस देखने को मिलते हैं। अब जब वो एनिमेशंस 120 एफ पी एस के साथ कंबाइन होंगे तो आपको ओवरऑल एक्सपीरियंस जो देखने को मिलेगा वो आपको और भी ज़्यादा स्मूथ देखने को मिलेगा। अब डिस्प्ले में अगर मैं बात करूं तो हमारे पास जो तकरीबन बाकी तमाम चीज़ें सेम हैं, लेकिन एप्पल ने जो डिस्प्ले ब्राइटनेस है उसको भी तकरीबन 200 निट्स बढ़ा दिया है। तो पहले जहाँ पे 12 प्रो में हमारे पास 800 निट्स ब्राइटनेस थी मैक्सिमम, वो हमें अब हज़ार निट्स देखने को मिली हैं। तो ये हमें हल्की तकरीबन चेंजेस देखने को मिले हैं डिस्प्ले में। उसके बाद अगर मैं बात करूँ इसमें चिप की, तो हमारे पास जो आईफोन 13 सीरीज़ में चिप देखने को मिली है, जो प्रोसेसर देखने को मिला है, वो हमें ए फिफ्टीन बायोनिक चिप देखने को मिली है। अब अकॉर्डिंग टू एप्पल, एप्पल ने हमें कुछ क्लियर नहीं बताया कि ये हमें कितनी ज़्यादा फास्ट परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा एज़ कम्पेयर ए फोर्टीन के, क्योंकि एप्पल ने हमें सिर्फ उसको एंड्रॉयड के चिप के साथ कंपेयर किया है और एंड्रॉयड की चिप भी हमें नहीं बताई कि कौन सी चिप के साथ कंपेयर किया है। अगर आप परफॉर्मेंस बूस्ट चाहें, अगर इस वजह से अपग्रेड कर रहे हैं तो तकरीबन आपको परफॉर्मेंस बूस्ट जो देखने को मिलेगा वो तकरीबन आई थिंक पाँच से दस परसेंट से ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। तो परफॉर्मेंस में भी आपको इस साल ज़्यादा बम्प देखने को नहीं मिला, लेकिन हमें पिछले साल काफ़ी बम्प देखने को मिला था परफॉर्मेंस में। अब अगर बात करें कैमरास की कि कैमरास में हमें क्या क्या न्यू इम्प्रूवमेंट देखने को मिली हैं 12 प्रो से 13 प्रो पे, तो सबसे पहले तो हमारे पास तीन कैमरे ही हैं लास्ट ईयर जैसे, क्योंकि डिज़ाइन भी सेम है, एक लिडार सेंसर है। जो सबसे पहला कैमरा है हमारे पास वाइड कैमरा, वो पिछले साल की तकरीबन वैसा ही हमें देखने को मिला है। पिछले साल उसका अपर्चर एफ वन पॉइंट सिक्स था, इस साल एप्पल ने उसको थोड़ा सा कम करके हमें एफ वन पॉइंट फाइव प्रोवाइड कर दिया है। तो आपको हल्की सी लो लाइट में इमेज क्वालिटी ज़्यादा अच्छी देखने को मिलेगी। उसके बाद अगर बात करूँ मैं टेलीफोटो कैमरा की, टेलीफोटो कैमरा में इस बार एप्पल ने थोड़ा अजीब बात की है कि पिछले साल हमें जो अपर्चर देखने को मिला था वो टू पॉइंट ज़ीरो देखने को मिला था, लेकिन इस साल अगर हम एप्पल की जो स्पेसिफिकेशन वाली लिस्ट है मुकम्मल वहाँ पे देखें तो वहाँ पे एफ टू पॉइंट एट लिखा हुआ है आईफोन 13 के ऊपर अपर्चर, जो कि काफ़ी अजीब बात है। एफ टू पॉइंट एट अपर्चर काफ़ी ज़्यादा होता है, तो ये लो लाइट में तो फिर काफ़ी ज़्यादा इतनी अच्छी पिक्चर प्रोवाइड नहीं करेगा। तो उसके बाद अगर अल्ट्रा वाइड की बात करें तो अल्ट्रा वाइड कैमरा में इस बार हमें काफ़ी मेजर चीज़ देखने को मिली है। पिछले साल जो अपर्चर आईफोन 12 सीरीज़ तक हमें अल्ट्रा वाइड में देखने को मिला था वो एफ टू पॉइंट फोर था, लेकिन अब उसको एप्पल ने डिक्रीज़ करके एफ वन पॉइंट एट कर दिया है। तो आपको लो लाइट में अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा से बहुत अच्छी पिक्चर देखने को मिलेगी। इवन कि आप ये हिसाब लगा लें कि जो आईफोन 11 प्रो का मेन कैमरा है इसका अपर्चर एफ वन पॉइंट एट है, अब वही अपर्चर हमें अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा में देखने को मिला है। तो जो पिक्चर आपको मेन कैमरा से देखने को मिलेगी वही आपको क्वालिटी अल्ट्रा वाइड एंगल से देखने को मिलेगी। उसके बाद हमें जो मोस्टली फीचर्स देखने को मिले हैं वो सेम है। नाइट मोड हमें तमाम कैमरा में देखने को मिला है बैक पे, और सेंसर शिफ्ट भी हमें देखने को मिली है। उसके बाद जो एप्पल की तरफ से हमें मेन कैमरास में एक न्यू फीचर प्रोवाइड किया गया है वो सिनेमैटिक मोड का है। अब सिनेमैटिक मोड में ये होता है कि एप्पल ने उसको थोड़ा सा प्रोफेशनल टाइप हमें फीचर प्रोवाइड कर दिया है। अगर आप वीडियो बना रहे हों तो आप जैसे ही देख रहे होते हैं कैमरा की तरफ तो जो कैमरे का फोकस होगा वो आप पे होगा, लेकिन अगर आप दूसरी तरफ देखेंगे तो आपका मोबाइल फ़ोन ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करेगा कि आप दूसरी तरफ देख रहे हैं तो वो उसका जो मोबाइल फोकस होगा वो दूसरी तरफ फोकस कर लेगा और आपको थोड़ा सा ब्लर कर देगा। और ब्लर भी आपको काफ़ी प्यारा आईफोन के अंदर देखने को मिलेगा और सिनेमैटिक मोड के अंदर जो कि आपको थोड़ी प्रोफेशनल लुक प्रोवाइड करेगा। तो एक न्यू फीचर है जो कि हमें आईफोन 13 सीरीज़ के अंदर देखने को मिला है। उसके बाद हमें प्रो रेजोल्यूशन भी देखने को मिला है। तो आप अगर रॉ वीडियो एडिट करना चाहते हैं कि आप वीडियो बना के ख़ुद उसके कलर्स वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो ये भी फीचर आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आप ऐसे पर्सन हैं कि जो काफ़ी ज़्यादा वीडियोग्राफी में हैं तो आप ये अपग्रेड कर सकते हैं, वरना हमें तकरीबन सेम ही कैमरास देखने को मिले हैं। अगर मैं फ्रंट कैमरा की बात करूँ तो फ्रंट कैमरा भी एग्जैक्टली सेम है लास्ट ईयर जैसे, सिर्फ हमें दो फीचर, एक हमें प्रो रेजोल्यूशन वीडियो और एक सिनेमैटिक वीडियो, ये दो फीचर्स न्यू देखने को मिले हैं, बाकी बिल्कुल सेम हमें देखने को मिला है और कुछ देखने को नहीं मिला। अब अगर मैं बात करूँ स्टोरेज की तो स्टोरेज भी एप्पल की तरफ से हमें सेम देखने को मिली है, एक सौ अट्ठाईस जी बी, दो सौ छप्पन जी बी, पाँच सौ बारह जी बी। लेकिन अगर आपके पास आपको पाँच सौ बारह जी बी भी कम स्टोरेज देखने को मिल रही है तो आप वन टी बी स्टोरेज के ऊपर अपग्रेड कर सकते हैं। आईफोन 12 प्रो में हमारे पास मैक्सिमम पाँच सौ बारह जी बी तक स्टोरेज का ऑप्शन है, लेकिन एप्पल ने आईफोन 13 सीरीज़ के अंदर हमें वन टी बी स्टोरेज का ऑप्शन प्रोवाइड कर दिया है। तो अगर आपको वन टी बी स्टोरेज वाला आईफोन चाहिए, आप काफ़ी ज़्यादा डाटा अपने मोबाइल फ़ोन में रखना चाहते हैं, तो फिर आप अपग्रेड अपना, आपको अगर आप अपग्रेड करेंगे तो आपको वन टी बी मिल जाएगा। तो ये हमें तकरीबन फीचर्स देखने को मिले हैं इस बार। इस साल अगर मैं मेन चीज़ें हमें जो फीचर्स देखने को मिले हैं आईफोन 13 के अंदर उनकी बात करूँ तो नोच को तो हम इंक्लूड नहीं करते क्योंकि नोच अभी भी है, ट्वेंटी परसेंट इस्तेमाल करने से हमें कोई मेजर डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर मैं डिस्प्ले की बात करूँ, हमारे पास one twenty hertz pro motion display देखने को मिला है जो कि काफ़ी आपको स्मूथ एक्सपीरियंस प्रोवाइड करेगा। एक आपको ये फीचर न्यू देखने को मिला है, दूसरा आपको कैमरास में सिनेमैटिक वीडियो वाला आपको न्यू फीचर देखने को मिला है। तो ये आप पे डिपेंड है कि अगर आपको ये दो फीचर्स आपको ज़्यादा अच्छे, अगर आपको इनकी ज़रूरत है, अगर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ डिस्प्ले की ज़रूरत है या फिर आपको सिनेमैटिक मोड की ज़रूरत है तो आप अपग्रेड कर सकते हैं। वरना अगर आप ना भी करें तो आपको ज़्यादा मिस नहीं करेंगे। अगले साल वेट कर लें, अगले साल पॉसिबल है कि एप्पल की तरफ से हमें नॉच बिल्कुल ख़त्म देखने को मिले और पंच होल देखने को मिले जो कि हमें काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस प्रोवाइड करेगा। तो ये कुछ फीचर्स थे। I don't think कि अगर आप आईफोन 12 प्रो से या आईफोन 11 प्रो भी अगर आप यूज़ कर रहे हो तो आप थर्टीन पे अपग्रेड करें, क्योंकि हमें इतनी मेजर चेंजेस देखने को नहीं मिली। तो आज के समय में बस इतना ही था। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। एंड आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।